हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा नौवीं सामाजिक विज्ञान का स्माइल 3.0 होमवर्क। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लोकतंत्र का प्रचलित रूप कौन सा है। तो बच्चों इसमें एक ही वर्ड आएगा कि लोकतंत्र का जो प्रचलित रूप है वो है प्रतिनिधित्व लोकतंत्र। तो इसको लिखेंगे कैसे, तो मैं बताता हूँ आपको। तो ये इस टाइप से लिख सकते हो आप, यहाँ दिखाई दे रहा होगा आपको प्रतिनिधित्व लोकतंत्र, प्रतिनिधित्व लोकतंत्र यानी कि जनता क्या करती है, बहुमत से अपने प्रतिनिधियों क्या करती है, चुनती है। तो आपको केवल ये दो वर्ड ही लिखना है, प्रतिनिधित्व लोकतंत्र। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक उत्तम लोकतांत्रिक व्यवस्था में क्या विशेषताएं होती है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम। तो बच्चों इसमें उत्तम लोकतांत्रिक व्यवस्था की विशेषताएं बतानी है हमें। तो फर्स्ट विशेषता यहाँ पर है, आप फर्स्ट पॉइंट दे सकते हो कि लोकतंत्र वह उत्तम लोकतंत्र वह प्रक्रिया है जिसमें प्रत्येक प्रभावित व्यक्ति शामिल होता है, चाहे वह अधिक शक्तिशाली हो या कम शक्तिशाली हो। तो पहली विशेषता ये हो जाएगी इसकी। उसके बाद दूसरी विशेषताएं हम देखते हैं बच्चों। अगली विशेषता ये है कि प्रत्येक नागरिक की फैसलों को लेने में समान भूमिका होती है। उसके बाद जो तीसरी विशेषता होती है कि वोट के समान अधिकार के साथ सूचना की समान उपलब्धता, बुनियादी शिक्षा और आधारभूत संसाधनों की प्राप्ति होती है एक उत्तम लोकतंत्र में। तो ये तीन विशेषताएं आप लिख सकते हो। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगले क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि संसद में महिलाओं का प्रतिशत दस ही पहुंचा है, यह कथन लोकतांत्रिक है या अलोकतांत्रिक? तो बच्चों ये जो कथन है ये अलोकतांत्रिक है, क्योंकि एक लोकतंत्र में महिलाओं तथा पुरुषों सभी की जो है समान भूमिका होती है और यहाँ पर केवल महिलाओं का जो प्रतिशत है वो दस प्रतिशत ही पहुँचा है, जो योग भागीदारी है उनकी संसद में। तो ये जो कथन है ये अलोकतांत्रिक है। उसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन है कि कर्मचारी अधिकारी से कहते हैं कि हमारे काम करने के घंटे कम कर देना चाहिए, यह कथन लोकतांत्रिक क्यों है, ये हमें समझाना है। तो आइए देखते हैं इसका फुल आंसर हम। बच्चों आप देख सकते हो फुल क्वालिटी में देखना है इसको, थोड़ा धुंधला है, कि अधिकारियों से कर्मचारी हमारे काम करने के घंटे कानून के अनुसार कम किए जाने चाहिए। तो ये जो आंसर है पूरा लिख सकते हो कि हाँ, यह मांग लोकतांत्रिक मूल्यों के अनुरूप है। निर्धारित सीमा से अधिक घंटों तक काम लेना कानून का उल्लंघन तथा शोषण है। शोषण के विरुद्ध आवाज़ उठाना लोकतांत्रिक मौलिक अधिकार है। तो ये आप इसमें फुल आंसर लिख सकते हो। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन बच्चों बोला जा रहा है कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य शासन व्यवस्था से किस प्रकार भिन्न है। तो आइए देखते हैं इसे हम।
तो बच्चों इसमें आप लिख सकते हो कि लोकतांत्रिक व्यवस्था अन्य शासन व्यवस्थाओं से निम्न प्रकार से भिन्न है। फर्स्ट पॉइंट ये हो जाएगा, जो आपने सेकंड वाले क्वेश्चन में लिखा है वही है। उसके बाद अगले दो पॉइंट भी वही रहेंगे। अगले दो पॉइंट में प्रत्येक नागरिक की फैसलों फैसलों को लेने में समान भूमिका होती है, वोट के समान अधिकार के साथ सूचना की समान उपलब्धता होती है, बुनियादी शिक्षा होती है, आधारभूत संसाधनों की प्राप्ति होती है। तो ये आंसर इसमें आप लिख सकते हो। तो इसी प्रकार के डेली होमवर्क के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फोन में Doubtnut का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस फोटो खींचनी है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE Boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को out कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।